रॉयल संस्थान UDAIPUR में एक बार पुनः आपका हार्दिक स्वागत है। जैसा कि आप सभी लोग इंतजार कर रहे थे कि आईसीआर का रैंक कार्ड कब आएगा, तो आज फाइनली ICAR-UG के जो बच्चे हैं उनका रैंक कार्ड जारी हो गया है। संस्थान के अंदर सभी लोग बहुत खुश है, क्योंकि हर बार जब भी रिजल्ट आता है तो रॉयलियंस जो है अपना जो है लोहा मनवाते हैं। और आज का भी अगर आप रिजल्ट देखोगे कंटिन्यू, क्योंकि वैसे देखा जाए तो रिजल्ट तो पहले ही आ गया था, 99 परसेंटाइल से ऊपर, 200 से ऊपर बच्चे थे। इसके अलावा चाहे मैं बात करूं 95 परसेंटाइल, 90 परसेंटाइल, तो इन सभी बच्चों की अगर संख्या देखें तो सैकड़ों में थी। लेकिन आखिरकार आपकी जो काउंसलिंग है वो आपके रैंक कार्ड के थ्रू होगी। तो आज जो है रैंक कार्ड जारी हो गया है और मैं बताना चाहूंगा आपको कि जिस तरीके से बच्चों का रिजल्ट आ रहा है, बच्चों को जो रैंक मिली है उसमें लास्ट ईयर ROYAL INSTITUTE से 400 से ऊपर बच्चे देश की अलग-अलग यूनिवर्सिटीज में गए थे। इस बार मुझे पता है जब टोटल में काउंसलिंग में जो बच्चों की कराऊंगा और उसके बाद में जो रिजल्ट का वीडियोज में लेके आऊंगा, उसमें मुझे पूरा विश्वास है कि इस बार ये रिजल्ट आपका डेढ़ गुना रहने वाला है। मतलब 600 प्लस बच्चे कम से कम आईसीआर की यूनिवर्सिटीज में जाने वाले हैं। अब मैं एक एक करके इस काउंसलिंग के बारे में आपको हल्का फुल्का आज के इस वीडियो में जानकारी दूंगा। इसके बाद में एक एक चीज पे जहां पर भी आपको डाउट है, free of cost Royal Institute के इस चैनल पे जानकारी दी जाएगी। आज केवल कुछ पॉइंट्स है जिनके ऊपर मैं बात करने वाला हूं। इसके बाद में अगला वीडियो लाऊंगा जिसके अंदर आपको डिटेल में जो आपके डाउट्स जिन पॉइंट्स पे रहने वाले हैं उनकी जानकारी दूंगा। सबसे पहले हम देखते हैं एक बच्चे का, अ, रिजल्ट जब आप रैंक कार्ड डाउनलोड कर रहे हो तो उसमें क्या कुछ आपको देखने का मिल रहा है। तो सबसे पहले कैंडिडेट का नाम आ रहा है, डीओबी आ रहा है, आपके एप्लीकेशन नंबर आ रहे हैं, इसके अलावा रोल नंबर आ रहे हैं, कैटेगरी आ रहा है। तो इस कैंडिडेट की अगर मैं बात करता हूँ, ये आकांक्षा गर्ग है, हमारी long year batch English medium की स्टूडेंट है, जिसके JET के अंदर इसके वर्ग के अंदर पांचवी रैंक रही थी, सॉरी फोर्थ रैंक रही थी। और इसके अंदर मैं बात करता हूँ ऑल इंडिया रैंक आईसीआर के अंदर, तो इसकी ओवरऑल रैंक है 105 और इसके अंदर जो कैटेगरी रैंक आई है वो आई है 7 रैंक है। बहुत सारे ROYAL INSTITUTE के ऐसे बच्चे हैं जिनके अलग-अलग वर्ग के अंदर टॉप 10 के अंदर रैंक आई है, ऐसे बच्चे जिनके टॉप 10 के अंदर रैंक आई है या टॉप 100 के अंदर रैंक आई है, उन बच्चों का मैं अलग से वीडियो लेके आऊंगा, इनको कौन सी यूनिवर्सिटीज मिलेगी उसका वीडियो लेके आऊंगा। हाल फिलहाल अपन डेमो के तौर पे देख रहे हैं कि इस बच्चे के कितने परसेंटाइल जो है सीयूटी में रहे। कई बच्चे इस रिजल्ट को देख के कंफ्यूज हो रहे हैं और कि सर मेरे नंबर तो ज्यादा था लेकिन मेरी जो है ओवरऑल जो रैंक है वो कम आ रही है। तो क्योंकि यहाँ जो आपके नंबर थे उनका गेम ही नहीं है, पूरा का पूरा गेम आपके परसेंटाइल का है। तो इस बच्चे की अगर मैं बात करता हूँ आकांक्षा की, तो इसके एग्रीकल्चर के अंदर जो परसेंटाइल थे वो थे 99.86, केमिस्ट्री में थे 99.64, इसके अलावा बायोलॉजी में 98.23, एबीसी से अंदर इसने जो है आपका पेपर जो है अटेम्प्ट किया था। ये पूरी की पूरी इंफॉर्मेशन आपका जब आप रैंक कार्ड जब डाउनलोड कर रहे हो तो ये आपको मिल रही है। इसके ओवरऑल में अगर तीनों सब्जेक्ट के जोड़ के अगर परसेंटाइल निकालता हूँ तो 99.2 समथिंग इसके आ रहे हैं। तो इसके ओवरऑल अगर मैं रैंक की बात करता हूँ तो आपकी 105 है और कैटेगरी रैंक जो है सातवीं है। इस तरीके से आपकी ओवरऑल जो है आपको रैंक देखने को मिल जाएगी यहाँ पे। अब मैं आगे की बात करता हूँ तो आपको बताना चाहूंगा, आप लोगों के लिए खुशखबरी है कि आईसीआर ने इस बार कुछ सीट जो है बढ़ा दी है और टोटल कितनी सीट है, इसके अलावा सीट के अलावा एक सब्जेक्ट भी आपका जो ऐड कर दिया है, कोर्स ऐड कर दिया है। जो पहले आईसीआर जो है आपका 11 कोर्स के अंदर फोर ईयर आपका कोर्स है जिसके अंदर डिग्री देता था, इस बार एक नया कोर्स ऐड कर दिया है। नया कोर्स जो आपका ऐड हुआ है वो कौन सा कोर्स है, देखिए आप लोग सबसे पहले बताएंगे, मैं एक एक करके बताऊंगा और लास्ट में बताऊंगा कि नया कौन सा है। तब तक आप अपने दिमाग में सोचें कि इसमें नया ऐड कौन सा है। सबसे मैं बात करता हूँ बीटेक एग्रीकल्चरल इंजीनियरिंग, ये बच्चा केवल मैथमेटिक्स वाला जा सकता है और इनके ओवरऑल जो सीट है वो है three seven five. Category wise अलग अलग ये सीट दी गई है, आप आराम से देख सकते हो। आ, मैं बात करता हूँ BTech biotechnology two zero two, BTech dairy technology one four three, BTech food technology one seven two. मैं आपकी जानकारी के लिए बता दूं, अगर मैं डेयरी टेक्नोलॉजी की बात करता हूं तो पूरे देश के अंदर जो टॉप यूनिवर्सिटी है वो आपकी है करनाल हरियाणा। हर साल ROYAL INSTITUTE के बहुत सारे बच्चे जो मैथमेटिक्स से होते हैं वो करना, करनाल के लिए जाते हैं। कई बच्चे ये सोचते हैं कि सर मैं मैथ वाला बच्चा हूँ, क्या आप तैयारी कराते हो? बिल्कुल हाँ। अगर, अगर यदि आपके पीसीएम सब्जेक्ट है, पीसीबी, एबीसी तीनों सब्जेक्ट से ROYAL INSTITUTE के द्वारा तैयारी कराई जाती है और देश की जितने भी यूनिवर्सिटीज है वहाँ हमारे कंटिन्यू बच्चे जाते हैं। नेक्स्ट आपकी बीएससी के कोर्स आ रहे हैं आपके नेचुरल फार्मिंग 45 सीट है और बीएससी एग्रीकल्चर है, यहाँ two two seven five six सत्ताईस सौ छप्पन सीट है। लास्ट ईयर से सीट जो है वो बहुत सारे लगभग 500 से 600 सीट आपकी बढ़ चुकी है। कम्युनिटी साइंस जो है वो टू फोर जीरो दो सौ चालीस सीट है। इसके अलावा आपका फूड न्यूट्रिशन है उसमें 56 सीट है, फॉरेस्ट्री two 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 triple two है। इसके अलावा बीएससी हॉर्टिकल्चर है सिक्स टू थ्री, इसके अलावा सेरीकल्चर है ट्वेंटी सिक्स आपका। इसके बाद मैं आगे की बात करता हूँ फिशरीज की two three five total five zero nine five seat है। अच्छी खासी सीट जो है आपके लिए इसमें अवेलेबल है। अब आप देखो नया जो मैंने कहा था कोर्स कौन सा है, तो नया कोर्स जो है आपका वो है नेचुरल फार्मिंग। इसी साल यह आपका कोर्स ऐड हुआ है, लगातार इसकी डिमांड बढ़ रही थी। आईसीआर ने नया जो सिलेबस है वो इसका जनरेट किया था, पूरा कोर्स बनाया है फोर ईयर, और ये आपका इसी सेशन के अंदर, ये नेक्स्ट सेशन में लागू होने वाला था क्योंकि इसके प्रोस्पेक्टस में ये दिया हुआ नहीं था, लेकिन इसी साल इसको लागू कर दिया गया है। अलग अलग कैटेगरी वाइज भी आपकी जो है सीट दे दी गई है। यहाँ से एक बात तो निकल के आ गई कि इस बार अगर आपकी रैंक कम भी आ रही है तो भी आपको जो है इस सीयूटी के अंदर आपके एडमिशन होने के चांसेस पूरे है क्योंकि सीट बढ़ चुकी है। अब अपन देखेंगे कि आईसीआर का सर शेड्यूल क्या है, किस तरीके से कब तक हमें चॉइस फिल करनी है, किस तरीके से चॉइस फिल करनी है, कब तक जो है इसके राउंड चलेंगे। जैसे JET की काउंसलिंग हुई तो तीन राउंड चले, उसके बाद में कॉलेज में एडमिशन लेके आप लोग आ चुके होंगे कई बच्चे, और जो अदर स्टेट के वो बच्चे अब आई आईसीआर की जो काउंसलिंग होगी इसके थ्रू एडमिशन लेंगे। लेकिन JET के वो बच्चे जिनको आईसीआर में अच्छी यूनिवर्सिटी कॉलेज मिल जाएगी तो वो छोड़ के वहाँ पर भी जा सकते हैं। तो यहीं पर अपन ये बात करने वाले हैं कि ये पूरा शेड्यूल किस तरीके से चलने वाला है आपका। तो सबसे पहले देखते हैं कि सर हम Choice Filling कब करेंगे। तो आज से पंद्रह अक्टूबर तक आप कर सकते हैं। आईसीआर की काउंसलिंग में एक विशेष ध्यान रखना, यहाँ टाइम टेबल दिया हुआ है जिसमें आपको विशेष तौर पे विशेष जगह अलग अलग टाइम करके लिखा हुआ है कि कब तक आपका जो है आप चॉइस फिल कर सकते हो। तो यहाँ देखो ग्यारह बज के उनसठ मिनट पीएम शाम को रात को ग्यारह उनसठ तक आप कर सकते हो। लेकिन आप जब फर्स्ट चॉइस देखो, फर्स्ट राउंड में जब Choice Filling करोगे कॉलेज की, जो आपकी लिस्ट आ जाएगी, तो लिस्ट आने के बाद में आगे की जो आपकी प्रोसेस चलेगी कि कब आपको जो है कॉलेज को लॉक करना है, कब आपको अपवर्ड लगाना है, ये जो पूरा प्रोसेसिंग रहेगा उसके अंदर आपको पाँच बजे तक का ही टाइम दिया जाता है। तो ये विशेष ध्यान रखने वाली बात है। आपके लिए नॉर्मल हो सकती है कि जीएल सर ये क्यों बता रहे हैं, लेकिन जब आप फोन करते हो ना मुझे आठ बज गई सर और आज ही लास्ट डेट थी सर, अब कुछ आ ही नहीं रहे हैं, दिख ही नहीं रहा, उसका कारण ये आईसीआर में विशेष ध्यान रखना, कई बच्चे यहाँ मात खा जाते हैं। अब आगे चलते हैं अपन कि सर अगर हम Choice Filling कर देंगे पंद्रह अक्टूबर तक तो रिजल्ट कब आएगा? तो सोलह अक्टूबर को आपका क्या आ जाएगा, रिजल्ट आ जाएगा। पांच बजे बाद में आपको इसका रिजल्ट शो हो जाएगा। अब अपन कंटिन्यू आगे चलेंगे। जैसे ही आपकी काउंसलिंग चालू होगी तो उसके बाद में आपको कॉलेज यूनिवर्सिटी अलॉट हो जाएगी। उसके बाद में अगला क्या रहता है, आपको डॉक्यूमेंट्स अपलोड के लिए पूछेंगे कि आप लोग डॉक्यूमेंट्स अपलोड करो कितनी तारीख तक, तो इसका भी टाइम दिया गया है कि अट्ठारह अक्टूबर तक आपको अपने डॉक्यूमेंट्स अपलोड कर देना है। अब बाद में क्या होगा, यूनिवर्सिटी के द्वारा ऑनलाइन ही आपके डॉक्यूमेंट जो है वो वेरीफाई कराए जाएंगे। अगर कोई डॉक्यूमेंट्स में कमी है तो आपको समय मिलेगा, वो भी लगभग एक दिन का ही मिलता है। फिर आप उस डॉक्यूमेंट्स को वापस, अगर आपके पास में कोई क्वेरी जनरेट हुई है यूनिवर्सिटी के द्वारा तो आप जो है वापस रीसबमिट कर दोगे, वो भी डायरेक्ट आपको टाइम दिया हुआ है बाईस अक्टूबर तक। देखो एक दिन का ही टाइम है, यहाँ देख सकते हो आप। अब इसके बाद में आपका वेरिफिकेशन का पूरा काम यूनिवर्सिटी के द्वारा तेईस अक्टूबर तक कंप्लीट हो जाएगा। उसके बाद में आपके पास में ऑप्शन आएगा कि आप सीट को जो है एक्सेप्ट कर ले पेमेंट करवा के, तो आप सीट एक्सेप्ट कर पाओगे। और वहां पे आपको एक ऑप्शन और मिलेगा इसके बाद में कि आप अपवर्ड जाना चाहते हो या इसी सीट को एक्सेप्ट करके आगे जो है काउंसलिंग में यहीं यहीं पे आप अपनी काउंसलिंग को खत्म करना चाहते हो, वो उसी टाइम मैं आपको बता दूंगा जब ये प्रक्रिया चलेगी। इसके बाद में रिपोर्टिंग की आपकी ऑनलाइन रिपोर्टिंग जो है उसकी डेट है वो है सत्ताईस अक्टूबर। यहाँ दिखा हुआ है end of fee reconciliation and online reporting by the universities. ये आपका यहाँ फाइनल हो जाएगा कि आपने ये यूनिवर्सिटी चूज कर ली है और यूनिवर्सिटी आपको मिल गई है। इसके बाद में सेकंड का रिजल्ट आएगा, थर्ड का रिजल्ट आएगा। ऐसे अगर अपन कंटिन्यू जाएंगे तो आपके पास जो है चार राउंड जो है इस काउंसलिंग का होने वाला है। चारों राउंड के बाद में अगर कोई सीट खाली रह गई तो आपका नेक्स्ट जो है वो मॉपअप राउंड आने वाला है। मॉपअप का भी अगर मैं देखूं कि ये लास्ट मॉपअप राउंड कब तक खत्म हो जाएगा, तो वो है आपका 18 दिसंबर। इसका मतलब है अक्टूबर चल रहा है, किसी बच्चे का सिलेक्शन हुआ कि नहीं हुआ उसको कब पता चलेगा? फाइनल 18 दिसंबर तक। इसका मतलब ये हुआ कि अभी भी कोई बच्चा सो रहा है और उसके नंबर कम है और केवल और केवल वो आईसीआर के भरोसे बैठा है, तो वो दिसंबर महीने तक अभी भी वेट कर सकता है। या फिर अगर कम नंबर है आपके तो आज से ही कोर्स ज्वाइन करके कंटिन्यू आप पढ़ते रहे। मैंने पहले ही कहा था कि ROYAL INSTITUTE के द्वारा जब हमने जून में बैच चालू किए थे तब भी कहा था कि अगर कोई बच्चा अगर ऑनलाइन बैच में नेक्स्ट ईयर 2024 के लिए एडमिशन लेता है और इस दरमियान किसी भी यूनिवर्सिटी में अगर आपका सरकारी कॉलेज में चयन हो जाता है तो संस्थान के द्वारा पूरी फीस आपको वापस लौटाई जाएगी। तो अभी भी वो बच्चे जो वेट ही कर रहे थे उनको वेट करने की जरूरत नहीं है। अगर आपकी रैंक अच्छी नहीं है तो आपको तैयारी चालू कर देनी चाहिए और अगर फिर कहीं हो जाता है तो हम लोग आपके साथ खड़े हैं, आपको पूरा पैसा वापस देंगे। मैं ये बात इसलिए कह रहा हूँ कि कई बच्चे अभी भी JET के काउंसलिंग के बाद में अभी आ रहे हैं लॉन्ग ईयर में एडमिशन लेने, अरे कि सर हमने छः महीने खराब कर लिए, चार महीने खराब कर लिए, तो ऐसे बच्चे जो है खराब नहीं करे, सब विवेक से जो है अपना काम करे और दिमाग लगाए हर जगह। जब आपको एक पैसा ही नहीं लग रहा है तो मेरे ख्याल से तैयारी जारी रखनी चाहिए। अब अपन आगे की बात करते हैं, सर हम कौन सी यूनिवर्सिटी जो है हमारे को फिल करनी चाहिए, तो इसके लिए मैं कल शाम तक आपके लिए वीडियो और यूनिवर्सिटीज कॉलेज के लिस्ट लेके आऊँगा कि कौन सी यूनिवर्सिटी आपको पहले भरना चाहिए, कौन सी बाद में भरना चाहिए। एग्रीकल्चर आपकी horticulture, forestry, fisheries, agricultural engineering, dairy technology, food technology, इन सब के अंदर किस बच्चे को कौन सी भरनी चाहिए, किसको फर्स्ट चॉइस रखना चाहिए, किसको सेकंड रखना चाहिए। अब यूनिवर्सिटीज में भी दो तरह की यूनिवर्सिटीज की लिस्ट बनेगी, एक तो वो जिनके लिए पेमेंट कोई ज़्यादा मैटर नहीं करता और एक वो जिनके लिए पेमेंट मैटर करता है। हमारे सभी यूनिवर्सिटीज़ के अंदर, देश के अंदर लगभग जितने भी यूनिवर्सिटीज है सब में बच्चे पढ़ रहे हैं, उनसे एक एक बच्चे से हम बातचीत करेंगे और वहाँ की देखेंगे व्यवस्था कैसी है, कहीं बच्चों को कोई प्रॉब्लम तो नहीं आ रही, अगर आ रही है तो उस यूनिवर्सिटी को हम नीचे लेंगे, जो अच्छी यूनिवर्सिटी है उसको ऊपर रखेंगे। बिल्कुल सोच समझ के हम हमारी तरफ से पूरी कोशिश करेंगे कि आपके कोई तरह की प्रॉब्लम नहीं आए और आपका जो है यूनिवर्सिटी जो हो वो अच्छा हो, व्यवस्थित हो और जिस तरीके से आपने मेहनत की है उस, उसके अकॉर्डिंग आपको जो है यूनिवर्सिटी कॉलेज मिलनी चाहिए। कई बच्चों के लिए हो सकता है कि सर ऐसा थोड़ी होता है, कोई बच्चा काउंसलिंग में गलती कर देता है। इस बार मैंने देखा है कि पूरे राजस्थान से JET की काउंसलिंग में कम से कम 100 से ऊपर बच्चों के मेरे पास फोन आए। उनमें से 2 4 5 बच्चे जो अपने इंस्टीट्यूट के रॉयल के भी हो सकते हैं, जो पूरी बात को ढंग से सुनते नहीं है। बाकी 95% ऐसे बच्चे थे जो कहीं ना कहीं जुड़े हुए थे, किसी स्कूल में पढ़े हुए थे, जिनको जानकारी नहीं थी और उसके अभाव में उन्होंने काउंसलिंग जब कराई तो गलती कर दी। जैसे दूसरे नंबर पे मान लो प्राइवेट कॉलेज भर दिया, अरे सर मुझे पता ही नहीं था ये प्राइवेट है, किसी ने जो है जब फॉर्म भरा उसमें मिस्टेक कर दी। तो मैं आप सभी से निवेदन करना चाहूँगा कि सोच समझ के डिसीजन ले। इसी यूट्यूब चैनल पे आपको इस काउंसलिंग के बारे में एक एक डिटेल में पूरी जानकारी दी जाएगी। अरे सर थोड़ा बहुत हमें यह भी बता दो कि किस रैंक पे कौन सी यूनिवर्सिटी कॉलेज मिल सकती है।
उसकी भी मैं पूरी लिस्ट बना के आपको बताऊंगा। हल्का फुल्का आपको यहाँ आइडिया दे देता हूँ कि जिस बच्चे की एक हज़ार के अंदर रैंक है, जिस बच्चे की सामान्य रैंक एक हज़ार के अंदर, उसको टॉप थ्री यूनिवर्सिटीज है उनमें से कोई ना कोई हंड्रेड परसेंट मिलेगी। थ्री से फाइव यूनिवर्सिटी जो उनमें से हंड्रेड परसेंट मिल जाएगी। ये मेरे पुराने अनुभव के आधार पर आपको बता रहा हूँ। जिस बच्चे की तीन सौ चार सौ के आसपास रैंक है उसको फर्स्ट चॉइस मिलने के पूरे पूरे चांसेस रहेंगे। बाकी तो ये सब चीज़ों की जानकारी जब अपन काउंसलिंग कराएंगे तभी मिलेगी। बाकी और मैं लास्ट ईयर के जो बच्चे रैंक वाइज सेलेक्ट हुए थे उनकी जानकारी, उनके पूरे डेटा एनालिसिस करके आपको और वीडियो बना के बता दूंगा। पुनः रिपीट कर रहा हूँ, कोई बच्चा गलती नहीं करे, कोई बच्चा घबराए नहीं। अपने रिजल्ट को देख के, आप अपने रैंक को देख के अच्छी तरीके से जो है आप डिसीजन ले के आपको क्या करना चाहिए। साथ में ये बता दूं, किसी बच्चे को मान लो JET में कोई कॉलेज मिल गया, अब वो ये सोच रहा है कि मेरे को तो आप ICAR में हो जाएंगे, मैं JET वाले डॉक्यूमेंट निकाल के ले आता हूँ, तो किसी भी बच्चे को कोई से भी डॉक्यूमेंट्स नहीं निकालने हैं जब तक कि ICAR में आपको अच्छी यूनिवर्सिटी नहीं मिल जाए। इसलिए आपको बिल्कुल शांतिपूर्ण तरीके से, व्यवस्थित तरीके से काउंसलिंग करानी है, हड़बड़ाहटी में कोई डिसीजन नहीं लेना। इसके अलावा और भी कोई भी आपके डाउट हो तो आप इस वीडियो के जो कमेंट बॉक्स है उसमें कमेंट जरूर करें। इसके अलावा हमारा जो ऐप है ROYAL INSTITUTE का, इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक दिया हुआ, आप वहां जाके हमारा जो ऐप डाउनलोड करें। उसके ऊपर फ्री स्टडी मटेरियल में ICAR Counselling के अंदर मैं सभी जो कॉलेज है, यूनिवर्सिटीज है, उनकी लिस्ट जो है अपलोड कर दूंगा। और भी कोई जानकारी होगी तो आपको वहाँ हम अवेलेबल करा देंगे ताकि एक ही जगह आपको सब चीज़ें मिल जाए। पुनः मैं रॉयल संस्थान के सभी बच्चों को, जिन बच्चों की अच्छी रैंक आई है, उन सबको हार्दिक शुभकामनाएं देता हूं। पेरेंट्स को, हमारे पूरे स्टाफ को, ये सब कुछ एक टीम की बदौलत पॉसिबल है। इसके अलावा ऐसे बच्चे जिनका रिजल्ट अपनी पसंद के अकॉर्डिंग नहीं आया है, उनको निराश नहीं होना है। आपको अब ज़्यादा चिंता किए बगैर छः से सात आठ महीने आपको ढंग से मेहनत करना है। दो हज़ार चौबीस आपका होगा, कतई आपको निराश होने की जरूरत नहीं है। संस्थान में हिंदी मीडियम, इंग्लिश मीडियम दोनों बैच जो है मीडियम में अवेलेबल है, ऑनलाइन ऑफलाइन सब कुछ अवेलेबल है। इसलिए बिना कोई टेंशन लिए आप अपना आगे का जो है पाँच से छः महीने जो है, जिस तरीके से इस बार बच्चों की रैंक आई है, इन बच्चों की उसी तरह आपका भी रिजल्ट आएगा। कोई भी बच्चा निराश नहीं हो और अपने आप को डिप्रेशन का शिकार होने से बचाएं। हमसे जो हेल्प होगी हम आपकी जरूर करेंगे। आपने ये पूरा वीडियो देखा, इसके लिए आपका बहुत बहुत आभार। Thank you, thank you very much.